हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको राजस्थान की कचरी की सब्ज़ी बनाना बता रही हूँ। इसके लिए हम लेंगे 500 ग्राम कचरी, इसे धोकर साफ़ कर लेंगे और इसके चार हिस्सों में इसको काट लेंगे। अगर कचरी बड़ी है तो इसको हम आठ हिस्सों में काट लेंगे। इसके बीज कभी-कभी कड़वे होते हैं, इसीलिए इसके बीजों को हल्का सा टेस्ट कर लें और सभी कचरियों को हम काट लेंगे। कचरी की सब्ज़ी बहुत ही चटपटी होती है। इसको हम अचार के तौर पे या फिर इसकी चटनी भी बनती है, इसकी सब्ज़ी भी बनती है। इसको हम किसी भी तरीके से बना सकते हैं और इसको संग्रह कर कर भी रख सकते हैं। यह आसानी से अब तो हर जगह उपलब्ध होती है, पहले ये राजस्थान में ही मिलती थी। यह एक सीजनेबल सब्ज़ी है, यह सितंबर अक्टूबर के महीने में आती है। आजकल इसका सीज़न है। देखिए, इसको सारे पीसों को बड़े आराम से काट लेंगे। इसमें ज़्यादा मसाला भी नहीं लगता, इसमें सिर्फ हल्दी, नमक, लाल मिर्च और हल्का सा गरम मसाला, इनसे ही यह कचरी की सब्ज़ी बहुत ही चटपटी और बहुत ही टेस्टी बन जाती है। देखिए, इनके ऊपर नीचे के छिलके और इसे अच्छे से धोकर काटेंगे हम। ये देखिए, बराबर इसको चार पीसों में, और अगर बड़ी है तो इसको हम आठ पीसों में काट लेंगे। कचरी की सब्ज़ी बहुत ही पसंद की जाती है राजस्थान में, अब तो हर जगह ही यह आसानी से उपलब्ध हो जाती है। और इसको हम खाली, अगर किस दिन सब्ज़ी नहीं है तो इसका अचार बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसमें हल्का सा देखिए, हमने एक कढ़ाई में हम तेल लेंगे, चार पांच करछी, और इसमें हल्का सा जीरा, आधी चम्मच हींग, हींग अपने स्वाद अनुसार डालें, और इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और एक चम्मच लाल मिर्च डालेंगे। ये देखिए, और साथ ही हम कटी हुई कचरी इसमें डाल देंगे। हल्दी और मिर्चा पहले डालने से कचरी के इसको अचार या सब्ज़ी हम जो भी बनाएंगे वो बहुत ही अच्छा रंग आएगा। ये देखिए कितना बढ़िया रंग लग रहा है और हल्की हल्की सी खुशबू भी आने लग गई है। यह पकने में ज़्यादा समय भी नहीं लेती। इसको हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, और नमक स्वाद अनुसार ही डालें। इसमें आधी चम्मच गरम मसाला। इसको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, हिलाते रहें इसे और अच्छे से मिलाकर सारा मसाला इसको बराबर कर लें एक साथ, ताकि सारी कचरियों पे मसाला अच्छे से लग जाए। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक देंगे। ये देखिए, हमारी कचरी की सब्ज़ी करीब करीब तैयार है। अगर हमने इसे अचार की तरह संग्रहित करना है तो इसको हल्का सा कच्चा रखेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं पकाएंगे। ये देखिए दोस्तों, कचरी की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं हम। इसे मेहमानों को खिलाएं, अपने बनाकर रखें। अगर आपको मेरी डिश पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा।